तो बई अगर आप अपने लिए लैप्टाव सर्च अड़ कर रहे हैं अगर आपको बज़े नाइटी थांचे लेके दो लाक है आप बहुत सही वीडियो पर आयो तो यार आज मैं आपके लिए लैप्टाव बताऊंगो जो कि आपके लिए बैस्ट डील होने वाले अगर नाइटी थांचे कम है यर मैंने पहले ही आपके लिए वीडियो किया उसको डियू कर लेना भी स्टार करते हैं सबसे पहले मैं अपको बता देना चाधों अगर आपको बेनाइटी थांचे लेकर वान लाक टैंथ हैं हो जाता है मैं है चार ले जैट ब्लस बहुत पसंद आ अगर आपने प्रोग्रामिंग या कोडिंग बगारा भी करनी है आपके लिए बहुत बैस्ट दील होने वाले तो सीवी बात करते है नंबर फोर की बात करूं नंबर फोर पर यार मैंने रखिया है को अगर इस लैप्टाप की बात करूं आपको नाम से ही पता चल जाना चाहिए कि मर्सी का नाम है तो फॉर बैस्ट है फॉर क्रेटर के लिए तो यार अगर आप इंटुनियर डिजाइनिंग करते हो तो आप भी एक तरह के क्रेटर ही होती है तो आपके लिए यह कर लेना इसकी रैम को एकस्पेंडेबल कर सकते हो 32GB तक उसके बाद आपको 4GB ग्राफिक कार मिल जाएगा लेटेस्ट पर सैसर बगारा भी आपको दीखने को मिल जाएगे एंट मैं असी ब्रेंड़ टॉप ब्रेंड में से आता बहुत तगड़ा लैप्तॉप है मैं डीप लेन्थ जादा हो जाएगे इसलिए मैं आपको डीपली नहीं बतारा आप आगी बात करते है नंबो थ्री की नंबो थ्री की बात करो नंबो थ्री पर यार मैंने रखिया असूस रॉग सट्रिक्स को तो इसको इस बड़र रेंज में रखने का एक रीजन है सबसे पहले तो इसका प्राइज थीगा है आपको 90,000 के बजल में 16GB RAM मिल जागी 4GB Graphic Card मिल जागा एंड इसकी Display Quality बहुत अगड़ी मिल जाती है इसमें भी आपको 144 रेफ्रेश वेड़ देखने को मिल जाती है ठीक है तो stylish design तो मिली जाता है उसके साथ सा स्पैसिफिकेशन भी बहुत आपके बात करते हैं नंबर टू की नंबर टू पर यार मैंने रखिया है Asus Rock Zabras G14 को अगर इस लैपटाप की बात करो तो अगर आप किसी कस्तमर के पास जाते हो जाए कोई कस्तमर आपके पास आता है आपके लैपटाप को देखता है तो यार इसका नाम वह 100% पूछने व करना जाते हो OUT के लिए बैस लाफ स्ट्छिंग करना जातों वीडियो करना जाती हो sounding करना जाते हो आजुए को मल 50 घवरे दिखने को मिल भी आगे बात करता है नबर वान की बात करूं नबर वान पर यार मैंने रखिए है एच्पी ओमिन को अगर इस लैप्टॉप की बात करूं इसके भी स्पैसिफिकेशन बहुत तगड़े देखनी को मिल जाते है आपको टू जिरो सावन जिरो ग्राफिक कार भी मिल जागा यह मुझे एच्पी का ही लैप्टॉप चाहिए तो आपके लिए पूर्फेल्ट डील हो सकता है एच्पी ओमिन आप इस लैप्टॉप के और जा सकते हो तो यार अभी मैंने आपको टॉप बैस्ट लैप्टॉप बता दिया अगर आपका बजट नाइटी तांसे लेके वा हो ज्यादा सही डील होने वाले है कोई भी आपने हैवी सॉफ्टॉप पर काम करना आप स्मूथली कर सकोगे अभी आगी बात करते हैं अगर आपका बजट वान लाग टैन थाउजन से लेके वान लाग फॉरी थाउजन हो जाता है इस प्राइज रेंज में मैंने रखें त लाप्टाप भी आपको बहुत अगड़े मिलने वाले तो अगर आपको एक क्लासी डिजान चाहिए जब प्रीमियम डिजान चाहिए उसके साथ साथ तगड़े स्पैसिफिकेशन चाहिए मैं आज आपको तीन लाप्टाप बताऊंगा जो कि आपके लिए पोफेक्ट डील हो जेंगे बात करते हैं नबो थ्री की नबो थ्री पर यार मैंने रखी है माक्रोसोफ सर्फेस बुक थ्री को अगर इस लाप्टाप की बात करूं सबसे पहले यह तो इन वन लैप्टाप है तैब भी यूज़ करसोकते हैं आपको एट जीबी व्रैम भी मिल जागी आपको 16 GB RAM भी मिल जागी धरी टूपर अधconfidence मिल जाएं को इसमें आपको 5L B मतलब जितना पर करोंगे उसकेíveम को स्पैसिविकेशन मिल जाएंगी अगर इसके में budget range की बात कुरूगो से स्टार्ट हो जाती है इसका बजट रेंज यार दो लाग के बज़र तक भी चला जाता है तो मैंने आपको बता दिया Microsoft Surface Book 3 के अभी आगे बात करते है नंबर 2 की नंबर 2 पर यार मैंने रखिया अगर इस लाप्टाप की बात करों इसका डिजाइन बहुत रहाँ सही है विकर्ज आपको डूल डेस्प्ले देखने को मिल जाते है अगर आपने कोई भी हैवी सॉफ्टर पर काम करना एनिमेशन करते है अगर आपने फूल एश्टी डिस्प्ले की और नहीं जाना आपको 4K ऑप्शन भी देखने को मिल जाता लेकिन उसका प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा हो जागा आप चाबड कर लेना आपको इसमें 16GB RAMP भी मिल जागी आपको इसमें 32GB RAMP भी मिल जागी तो स्पैसिफिकेशन बहुत ज्यादा तगड है तो इसको मैंने नमबर टू पर रखा भी आगे बात करते हैं नमबर वन की बात करूं नमबर वन पर यार मैंने रखिया एस्पी स्पेक्टर एक्स त्री सिक्स जीरो यार इसको बहुत पसंद करते हैं इसका डिस्प्ले इसका डिजाइन इसकी विल्ड क्वालिटी एंड इसके स्पैसिफिकेशन बहुत तगड़े मिल जाते हैं आपको फोर के डिस्प्ले देखने को मिल जाती जो की टच सक्रीन है प्लस यह 360 डिगरी पूरा ओपन हो जाता है तो डूनों कलर इसको बहुत सूट करते हैं अब जूरू करना अपको पसंद आएगा तो बीबात करते हैं अगर आपको को वाल्यक फिफ्टी चांस से लेकि अगर आपका विश्प्टी दो लाग तक हो जाता हम इस प्राइज रेंच की बात कर लेते हैं इस प्राइज में यार तो थ्री पर यार मैंने रखिया है Apple MacBook 13, No.2 की बात करो, No.2 पर यार मैंने रखिया Apple MacBook Pro ठीक है, तो भई अगर आपने इंट्वियर डिजानि करनी है, आज़ा ड्वालपर काम करना है, आज़ा ट्रेटर काम करना है, आपके लिए perfect deal हो सकती है, आप MacBook की और जा सकती है, आप Macbook क बात करो, No.1 की बात करो, No.1 पर यार मैंने रखिया Dell Alienware को अगर इस laptop की बात करो, यार यह laptop मुझे बहुत ज्यादा पसंद है, इसका design, इसकी look वगरा बहुत अपर मिल जाती है, एंड भाई, मुझे भी पता यह gaming के लिए perfect हो, उसके साथ साथ भाई, अगर आपने कोई भी हैवी शॉस्टर पर काम करना है, as a creator काम करना, as a developer काम करना है, video acting करना है, photo acting करना है, 4K video acting करना है, अगर आपने last stream करना है, gaming last stream करना है, आप सभी के लिए ये laptop पो फेक्ट डील हो सकता है, अगर आप इसकी और जाना जाते हो, आपके लिए और भी good deal हो सकते है, एंड मुझे लिंक में, sorry, comment में बताना जरूर भी, अगर आप कोई भी buy कर तो इस laptop को मुझे comment section में बताना जरूर ठीक है, यार अभी मैंने आपको तीन laptop बता दिया, जो कि आपको डेर लाग से लेके 2 लाग के प्रेड में बहुत अपर देखने को में जाते, तो यार अभी मैंने आपको इतने laptop बताती है, 90,000 से start गया था, 2,000,000 बेर तक हम आ गए, ठीक है, तो आपको अभी आपको मेरी वीडियो चलेगी, अगर आपको मेरी वीडियो चलेगी, यार वीडियो को लाइक करते ना, कमेंट करते ना, शेर करते ना, दोस्तों के भी दोस्तों को बेदे ना, उनको को ना, श्यार मैंने सभी के लिंक परवाइडग यापको दिस्किप्सिन बॉक्स में देखने को मिल जएगा, उसको चांड करना मिल थे नेक्स्ट वीडियो मैंने वीडियो के मैं करते ना, Здесь